जमशेत पूर में मादूर्गा की प्रत्मा के विसर्जन के दौरान फुर्दंगियों ने एक होटल का निशाना बनाया है तंदूरी हट नाम के एक मशुहूर रेस्टोरेंट पर हुर्दंगियों ने हमला बोल दिया जुन्ड में आये लड़कों ने पहले तो होटल के स्टाफ को चुन-चुन कर मारा इसके बाल हुर्दंगियों ने होटल मालिक त्रिलोचन सिंग के साथ धक्का मुक्य की दरसल विसर्जन जुलूस के दौरान कुछ यूओकों ने होटल में पानी की मांग की और पानी पीने के नाम पर रेस्टोरेंट में जबरन घुसाए रेस्टोरेंट में घुसते ही लड़कों के जुन्डने तांडो मचाना शुरू कर दिया हुर्दंग होता देख रेस्टोरेंट में मौजूद महिलाओं में दह्शत का महौल कायम हो गया सभी महिलाएं डर के मारे होटल के ट्वालेट में घुज गई हुडदंगियों ने रेश्टरॉंट में परोसा जाने वाला सारा खाना भी फेक दिया साथ ही उसके मालिक पर भी जानलेवा हमला किया इस हमले में त्रिलोचन सिंग नाम के कारोबारी को लाग रुपे का नुकसान हुआ है एक स्टाफ को बीस लड़के मिलके मारने लगें और उसके बाद एक भी लड़का जो था मतलब पोश्च में नहीं था सब ने दारू भी रखी थी दुकान में लेडिस कस्टामर्स थी सब डर के बातरूम के अंदर में सारे गुज गये थाने में हमने कंपलेन किया है एप्लिकेशन दिया है और अभी सर से बात हुए है कि सारा फूटेज बगरा दीजे और एफाई हम लों कर रहे हैं इस घटना की सूजना बिस्टुपूर थाने को लिखिश शिकायत भी दी गई है वहीं त्रिलोचन सिंग को ये समझ नहीं आ रहा कि उनके रेस्टोरेंट पर हमला क्यों किया गया इस कार्ण के बाद इलाके के कारोबारियों में दहशत का महौल है इसलिए सीसी टीवी फूटेज के जरिये हमलावरों की तलाश कर उनके खिलाव सकत कार्यवाई की जायनी चाहिए ताकि आगे से कोई हुरदंगी इस तरह का कार्ण करने की जुर्रत ना कर सके पंजाब के स्री टीवी के लिए जमशेद पूर से इंद्र सिंग की रिपूर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध ज्यादा जरूर करें जरूर करें लाइक।